दोस्तों ऐसा लगता है गौतम अडानी को अमीरी रास नहीं आ रही है इसलिए तो सबसे अमीर सूची में जब वो शामिल हुए यानि तीसरे नंबर पर आ गए तो उनके खिलाफ अमेरिका में केस दर्च हो गया और हमारे देश के यशस्वी पियम मोदी जी जो लगभग सभ भी तस्वीरों में गौतम अडानी के साथ आते हैं वो भी इससे बच नहीं पाए बिलकुल जैवीरू की तरह जैसे वो साथ में नजर आते हैं तो मुकदमा भी साथ में ही दर्च हुआ है उनके लिए बहुत ही बड़ी और बुरी खबर है लेकिन गोदी मीडिया में जरा स भी सुखबुगा हट नजर नहीं आ रही है जिस अमेरिका के साथ हर कदम पर कदम मिला कर चला जाता है तस्वीरे खिचाई जाती हैं अब उसी अमेरिका में मोदी जी गौतम अडानी आंधर पिदेश के सीम जगन मोहन रिड़ी के खलाफ मुकदमा दर्ज हो गया है यहाँ पर खुद डंकापती की है तो फिर कैसे इसे मास्टर स्टो कहा जाएगा अपने देश में जहाँ पर राज कर रहे हैं मोदी जी वहाँ पर तो अपने खलाफ सारे के सारे जो भी मामले चल रहे थे वो या तो बंद करवा दिये गए और जो बचे हैं उनमें क्लीन च सुन कर आपके पहरों के नीचे से जमीन जरूर किसक गई होगी क्योंकि जह तरह से अभी चाहे बिलकिस बानु का केस हो या फिर ईतर श्था के गुज्रास की तरफ से और तिपड़ी की गई वही काफी bring to thezust वो अब विदेश में उठ गया है और इस खबर को गोधी मीडिया से लेकर मोधी जी तक कोई ट्वीट करके बताने वाला नहीं है कि हमारा मास्टर स्टोक देखिए कितना बड़ा है और वाकई हम विश्व गुरू बन गए जहां अभी कुछ दिन पहले ही हमारे देश की सरवोच अदालत यानी सुप्रिम अदालत ने पेगासस मामले में ये कहकर अपना पल्ला जहाड लिया था पेगासस जासूसी से जुड़े वोगे पर्याप्त सबूत हमारे पास नहीं है तो अब ये पूरा मामला अमेरिका में खुल गया है दरसल अमेरिका में भारतिये प्रधान मंत्री यानि हमारे देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी, आंधर प्रदेश के मुख्य मंत्री जगन मोहन रड़ी और बिजनस टाइकून कहे जाने वाले गौतम अडानी के खलाफ बरेश्टाचार और पेगासस स्पाई वेयर स सही कई मुद्दों पर मुकदमा दायर किया गया है, आपको बता दें ये मुकदमा भारतिये मूल के ही एक डॉक्टर ने दर्ज कराया है, जिन में इन तीनों के खलाफ कई गंभीर आरुप लगाए गये हैं, मुकदमा दायर होने के बाद डिस्टिक ओफ कोलंबिया के ये मामला दबाया जा चुका है पहले से ही, क्योंकि जब आप जानेंगे कि ये मामला आखर दर्ज कब हुआ था, तब आप इस बात पर यकीन कर पाएंगे, अब आपको बताते हैं कि कौन-कौन से लोग इसमें और शामिल हैं जिनके खलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है, दरसल न्यू यॉर्क के प्रख्यात भारती अमेरिकी वकील रवी बत्रा ने इसे डेड ओन अराइवल मुकदमा करार दिया है, जिसमें पियम मोदी जगन मुहन रेड़ी और गौतम अधानी के खलाफ रिच्मंड इस्तित गेस्ट्रो एंटोरो लॉजिस्ट डॉक्टर लो अपने मुकदमे के साथ कोई भी दस्तावेजी सबूत जहें वुपेश नहीं किये हैं और उन्होंने आरोप लगाया है कि पियम मोदी, सीम रेड़ी और गौतम अधानी और मुकदमे में शामिल अन्य लोग अमेरिका में भरष्टाचार में शामिल हैं, जिसमें विशाल का मनी ट्रंजेक्शन और राजनीटिक विरोधियों के खिलाफ पेगासस स्पाई वेयर का अस्तमाल शामिल हैं, आंध्रपिदे से तालुक रखने वाले चिकजसक ने आरोप ये लगाया है कि प्रधान मंत्री मोदी, रेड़ी, अडानी और बाकी लोग भरष्टाचार में ज अताबे के मुकदमा 24 मई को दायर किया गया है, जिसके बाद अदालत ने 22 जुलाई को इन तीनों को सम्मन भी जारी किया था, उन्हें भारत में 4 अगस्त को और 2 अगस्त को स्विर्जरलेंड के श्वाब को सम्मन भी दिया गया था, डॉक्टर वियूरू ने 19 अगस्त को अदालत के समंख्ष सम्मन प्रस्तुत करने के साक्ष भी प्रस्तुत के, हालांकि मुकदमी के बारे में पूछे जाने पर भारती अमेरीकी वकील रभी बतरा ने कहा, कि डॉक्टर लुकेश वीरू के पास बहुत जादा खाली वक्त है और उनके पास करने के लिए कोई और काम नहीं है इसलिए वो भारत की महान हस्तियों को अमेरिका में बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं वकील रवी बत्रा ने पीटी आई से बात करते हुए ये भी कहा है कि डॉक्टर लोकेश वीरू के पास बहुत खाली वाक्त जो तरीके से है वो उसे अदालतों में बरबाद कर रहे हैं और इसके साथ साथ अदालतों का वक्त भी बरबाद कर रहे हैं तिरपन पन्नो का एक शिकायत पत्र पेश किया गया ताकि अमेरिका के सहयोगी देश भारत के जो प्रमुक लोगं हैं उनको बदनाम कियाar सके उन्होंने कहा उनका ये मुकदमा अतिरिक्त-क्षे वकील बत्रा आगे कहते हैं कि डॉक्टर अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं और जिसके खलाफ मन हो मुकदमा दायर कर देते हैं लिकन दिक्कत यह है कि यहाँ पर ऐसे लोगों के खलाफ अदालत की सम्मान के खिलवार करने को लेकर कोई नियम नहीं है वहीं बत्रा ने एक सवाल के जवाब में ये भी कहा कि कोई भी वकील इस ट्वाइलेट पेपर यानि शिकायत पर हस्ताक्षर करने के लिए सहमत नहीं हुआ क्योंकि ये एक मुरत मुकदमा है अब देखने वाली बात ये होगी कि जो खुद आंधर प्रदेश और अमेरिका से जोड़े वे खुद एक डॉक्टर है प्रतेश्टित उन्होंने जब ये पूरा मुकदमा दायर किया है और सम्मन भी इस मामले में तीनों लोगों को जारी किया जा चुका है तो ऐसे में अमेरिकी अदालत की तरफ से क्या फैसला लिया जाता है या फिर इसमें आगी की कार रवाई क्या होती है ये देखने वाली बात होगी एस रिपोर्ट को लेकर आपकी राय क्या है कुमें सेक्षन में जरूर बताइएगा बाकी सारी अपडेट के लिए नेशन 360 को सब्सक्राइब करना बलकुल ना भूले जैहन कि झाले बारा स्ट्राइब के लूला य... झाल